गुड मॉर्निंग, कैसे हो भी सारे कर्मयोद्धा? बिल्कुल बिंदास तरीके से। आज तारीख हो गई पंद्रह, पंद्रह तारीख को बिल्कुल बिंदास तरीके से मॉर्निंग में डाउट करते हैं। आपको बताया था दो दिन में बचे हुए सीट के डाउट खत्म करवा देंगे। और ये क्वेश्चन इसका <clears throat> हिंदी में आगे, हिंदी हिंदी मत लग जाना, थोड़ा सा रुको यार, तुरंत हिंदी हिंदी मत लग जाना भाई, है तुरंत हिंदी हिंदी मत चिल्लाना, हिंदी हिंदी चिल्लाऊँगे ऐसा हिंदी हिंदी मत चिल्लाना तुरंत बच्चे, हैं तुरंत एक बार हिंदी हिंदी नहीं चिल्लाना मेरे बच्चे। पहले क्वेश्चन को सेट कर लेते हैं बिल्कुल बिंदास तरीके से, गजब के तरीके से। हम्म, इसका ये क्वेश्चन थोड़ा लेंथी था इसलिए इसकी हिंदी ही अगले पेज पर है। हाँ, और बहुत ही गजब का कंसेप्ट है, बहुत ही गजब का कंसेप्ट है, बहुत सिंपल सा कंसेप्ट है। अरे जैसे रकम बोलती रहे वैसे बिंदास तरीके से चलते रहो मेरे धुरंधरो, जैसे रकम बोलता है वैसे बिंदास तरीके से चलते रहो मेरे धुरंधरो। <clears throat> अच्छे कर्म को करता हुआ, अच्छे कर्म को करता हुआ वो वीर योद्धा, कर्म योद्धा कहलाता है। ठीक है, डाउट लेंगे तो डाउट का मतलब डूबते को सारे बोलो, अरे डाउट का मतलब सारे बोलो, डूबते को तिनके का सहारा, डूबते को सारे बोलो तिनके का सहारा। ये आवाज पड़ोसी तक जानी चाहिए क्योंकि पड़ोसी ही वो अंतिम कड़ी है। याद रखना, पड़ोसी ही वो अंतिम कड़ी है जो आपके रिश्ते में सबसे ज्यादा भागीदारी निभाएगा। बिल्कुल, John gave forty percent of money he had his wife. कितनी अच्छी बात है, कितना प्यारा है जोहन। अगर सौ रुपए कमाता है तो सौ रुपए में से चालीस रुपए अपनी वाइफ को दे दिए, सबसे बड़ा खुशी का ये लम्हा होता है। <clears throat> तो सौ में से आपने क्या कर दिया, सौ में से आपने
कितनी देर हो गई?
तो सारे दोस्त ये सबसे बढ़िया काम होता है, अपनी वाइफ को पैसा दे दिया, ठीक है ना, वाइफ को पैसा दे दिया तो सौ में से चालीस रुपए वाइफ को दे दिए, बचा कितना? <clears throat> सिक्सटी। अब सिक्सटी बचा, गड़बड़ी हो गई, कितने बेटे उसके? तीन बेटे थे। Uh, his wife he also gave twenty percent of the remaining amount to each his three sons. तीन बेटे थे, बचे हुए का प्रत्येक को बीस परसेंट। अब बताओ बचा कितना? सिक्सटी। सिक्सटी का ट्वेंटी परसेंट कितना होता है? बारह रुपए। अरे सारे हाँ ब्रो, सिक्सटी का ट्वेंटी परसेंट होता है बारह रुपए। तीन बेटों को बांटा, बारह रुपए मतलब रवि को दिया, बारह रुपए अमित को, अमर अकबर एंथनी, बारह रुपए अमर को दिया, बारह एंथनी को दिया, ठीक है ना, बारह बारह छत्तीस रुपए बांट दिए। आगे क्या बोला गया, half of the amount now left was spent on miscellaneous item and the remaining amount is बारह हजार। उस अब जो बच गया उसका हाफ फिर उड़ा दिया, तो बताओ बच्चे बच कितना गया? हाँ सारा कितना था, सौ था, सौ में से चालीस पहले ही चला गया, सिक्सटी बच गया, सिक्सटी में से छत्तीस फिर उड़ गया, तो सिक्सटी में से छत्तीस और उड़ा दो तो बोलो बच कितना गया, साठ में से छत्तीस गया, चौबीस रुपए बच गया। इसका आधा, इसका आधा फिर खर्च कर दिया, यानी बारह खर्च कर दिया। अभी जो बाकी बचा है वो भी तो बारह रहेगा। रियल में कितना बचा है बोलो बच्चे, रियल में बचा है बारह हजार। बिल्कुल गजब का कंसेप्ट आपका, सबसे गजब का रूल, वैल्यू किसकी चाहिए जिसकी, बारह हजार वैल्यू किसकी, बारह की। अगर बोले कुल पैसा कितना उसके पास तो गुणा में सौ, कितना आंसर आएगा, एक लाख। हाँ कुल मनी कितनी थी तो एक लाख। बताइए उसने अपनी वाइफ को कितना दिया तो गुणा में चालीस, चालीस हजार आता। बताइए उसने प्रत्येक बेटे को कितना दिया तो बारह हजार आता। बताइए यार कुछ भी नहीं है, कुछ भी तो नहीं है मेरे भाई, जैसे रकम बोलता है वैसे करते रहो। क्वेश्चन की लेंथ ही लैंग्वेज देख के, लंबा क्वेश्चन देख के आप इसे डाउट में मानने लग गए। सबको पता है टोटल परसेंट सौ होती है। अरे सारे धुरंधर बताओ डूबते को, सारे धुरंधर बताओ डूबते को तिनके का सहारा, डूबते को तिनके का सहारा। और ये है गजब का बैच, कर्मयोद्धा बैच जो है वो छोटा भाई है किसका, निश्चय बैच का। निश्चय बैच वालों के जितने आप में गुण आ जाने चाहिए अभी तक, तो सारी टोटल मैं सौ रुपए इनकम मानता हूं। सौ में से चालीस रुपए मैंने मेरी वाइफ को दे दिए मेरे भाई, सिक्सटी रुपए बच गया। और सिक्सटी का ट्वेंटी परसेंट कितना होता है, बारह बारह रुपए तीन बेटों पे उड़ा दिए, तीन बेटों पे बारह बारह रुपए उड़ा दिए, कितना बच गया, चौबीस रुपए बच गया। आधा फिर उड़ा दिया तो बारह रुपए बच गया। और बचा हुआ कितना है, बारह हजार। बारह हजार वैल्यू किसकी, वैल्यू किसकी चाहिए किसकी। गजब के तरीके से आप क्वेश्चन को करते रहेंगे। अगला क्वेश्चन ये हिंदी में था, अरे अगला क्वेश्चन ये हिंदी में था, कोई बताने की जरूरत है नहीं। चलिए बच्चे <clears throat> उससे अगले की बात करते हैं। बहुत ही गजब का कंसेप्ट, और ये गजब के कर्म योद्धा, ये गजब के कर्म योद्धा। रितु अपनी आय का 40% भोजन पर, 20% घर के किराए पर, 10% मनोरंजन पर और 10% परिवहन पर खर्च करती है। यदि एक महीने के अंत में उसकी बचत इतनी, यार कितना सिंपल है, टोटल परसेंट सौ होता है जब तक रिमेनिंग ना दे, <clears throat> मुश्किल नहीं बच्चे, टोटल परसेंट सौ होता है। सौ में से मैंने चालीस परसेंट खर्चा भोजन पे किया, गिनते रहो, बीस परसेंट खर्चा किराए पर किया सिक्सटी, दस ये सत्तर <clears throat> और दस यहां अस्सी, अस्सी परसेंट खर्चा हो गया। सारे बच्चे बताओ, हर एक बंदे की इनकम अपने लिए सौ परसेंट होती है, एक इकाई की वैल्यू हमेशा सौ परसेंट होती है, हर एक बंदे की इनकम अपने लिए सौ परसेंट होती है। सौ में से मैंने कितना खर्चा कर दिया, चालीस और बीस साठ, सत्तर और अस्सी खर्च कर दिया, यानी बीस बच गया। तो पंद्रह सौ वैल्यू किसकी है, बीस की। बोलो बच्चे फिफ्टीन हंड्रेड, पंद्रह सौ वैल्यू किसकी है बोलो बच्चे, ट्वेंटी की, बीस की।
पंद्रह सौ वैल्यू किसकी है? बीस की। बतानी है उसकी मासिक आय तो गुणा में क्या कर देंगे? सौ। और आंसर क्या आ गया? बीस, पांच, पंद्रह गुणा पांच, साढ़े सात हजार। बहुत ही बढ़िया बच्चे, बहुत ही गजब की बात। साढ़े सात हजार उसकी इनकम है। तुरंत एक ही बात पे हर रोज सुबह उठते ही नहाने से पहले तीन बार, <clears throat> याद रखना बच्चे, हर रोज सुबह उठते ही नहाने से पहले तीन बार बात बोला करो। बोलो क्या? वैल्यू किसकी चाहिए जिसकी। हर रोज सुबह उठते ही नहाने से पहले तीन बार बोला करो। बोलो क्या? अरे बोलो क्या? वैल्यू किसकी चाहिए जिसकी। बोलो बच्चे, वैल्यू किसकी चाहिए जिसकी, हर रोज बोला करो। चलिए बिल्कुल गजब के तरीके से, बिल्कुल बिंदास तरीके से चलते रहो। आगे क्या बोला गया है? एक व्यक्ति अपनी आय का 35% भोजन, <clears throat> 25% बच्चों की शिक्षा पर और शेष का 80% घर के किराए पर। यहां रिमेनिंग आ गया, इनके बीच में रिमेनिंग नहीं है बच्चे तो, तो जोड़ो, जिनके बीच में रिमेनिंग नहीं है उनको तो जोड़ो। 25 और 35 कितना हो गया? 60। 100 में से 60 रुपए तो मैंने यहां पे खर्चा कर दिया, बच कितना गया? 40। उसका बोल रहा रिमेनिंग का 80%, 40 का 80% कितना होता है? 32 रुपए। 32 रुपए खर्चा बाद में और कर दिया मैंने, ठीक है भाई। आगे क्या बोला गया है? तो उसके पास उसकी आय का कितना प्रतिशत बचा? यार कोई क्वेश्चन थोड़ी है, कोई क्वेश्चन थोड़ी है बच्चे। तो बताओ कितना बचा है? 8 बचा यार, 40 में से 32 और चला गया, 8 है तो बचा, परसेंट तो 8 है ना बच्चे, यानी 60% यहाँ खर्चा हो गया, 32% टोटल का यहाँ हो गया, तो 8% आपका बचा। यार मेरे विचार से कोई है नहीं, फ्री के नंबर है, तुरंत वैल्यू किसकी चाहिए किसकी उड़ाते रहो। हाँ थोड़ी खराब काउंटिंग होती तो इनको ब्रेक करना पड़ता है, यहाँ तो सिंपल परसेंटेज का सीधा भी तो कर सकते हो ना, 40 का 80%। कभी कह दो सर ब्रेक क्यों नहीं किया, फर्क कुछ नहीं पड़ना। अगर आप कहोगे नहीं सर मैं ब्रेक करूंगा, मेरा क्या करोगे बताओ, 35, हाँ जिनका जोड़ करेंगे, जिनके बीच में रिमेनिंग नहीं उनका तो जोड़ेंगे। 60% को कहोगे मैं तोड़ूंगा तो तीन बटा <clears throat> बोलो भाई जीरो से जीरो किया, तीन बटा पांच आ जाएगा। अब बताओ रिमेनिंग का कितना, 80%, 80 का मतलब चार बटा पांच आ जाएगा। अगर आप कहोगे मैं 5 में से 3 गया 2, तो क्या फर्क पड़ता है, 5 में से 4 गया 1, यानी कितना 25 रुपए मेरी कमाई थी, तो बोलो कितना बचा, 2 रुपए बचा, तो कितना परसेंट बचत है, दो बटा पच्चीस गुणा में 100, आंसर तो आ जाएगा, थोड़ा टाइम ज्यादा लगेगा बच्चे मेरे विचार से 8%, आंसर तो 8 आना ही आना है। जिनके बीच में, याद रखना बच्चे रियल लॉजिक क्या होता है, जिनके बीच में रिमेनिंग ना हो उनको जोड़ेंगे, याद रखना जिनके बीच में रिमेनिंग ना हो उनको जोड़ेंगे। बोलो 35 और 25 कितना हो गया, 60, और जिनके बीच में रिमेनिंग आ गया फिर तोड़ेंगे, फिर तोड़ेंगे, 80% को भी ब्रेक करना पड़ा और 60% को भी ब्रेक करना पड़ा, या सिंपल सीधे कर लो 40 का 80% तो भी तुरंत उड़ा देंगे बच्चे। दोनों बातें बता दी, और याद रखना बार बार रिपीट मत बोलना, डाउट में रिपीट नहीं बच्चे, याद रखना ये मार्कर आएगा बाहर, डाउट में रिपीट नहीं, डाउट में तो डूबते को तिनके का सहारा। बोलो बच्चे डाउट का मतलब तो डूबते को तिनके का सहारा, सारे बोला करो मेरे साथ, डूबते को तिनके का सहारा। हम्म एक विद्यार्थी को उत्तीर्ण होने के लिए मतलब पास होने के लिए कुल प्राप्त का 33 परसेंट अंक प्राप्त हासिल करना पड़ेगा। अगर पास होना तो आपको 33 परसेंट अंक लेना पड़ेगा रे नाड़ियों। वह 125 अंक प्राप्त किया तथा 40 अंक से अनुत्तीर्ण फेल हो गया। तो बताइए महत्तम प्राप्त अंक कुल मैक्सिमम कितने नंबर ले सकता है? अरे वो मैक्सिमम कितने नंबर ले सकता है? अब सारे बच्चे बताओ, यहाँ पे 125 बी वैल्यू है 40 बी वैल्यू है। 125 हमारे काम की वैल्यू नहीं है, बोलो क्यों? 125 वैल्यू बिल्कुल है बच्चे, बट हमारे काम की वैल्यू नहीं है, बोलो क्यों? क्योंकि हमें नहीं पता कितने परसेंट की है। सही बात है ना? 40 अगर ये काम की वैल्यू कब होती? अगर मैं कहता मेरे 125 नंबर आ गए, मेरे 30 परसेंट आए, 20 परसेंट आए, तो ये काम की वैल्यू थी, आपको बड़े अच्छे ढंग से बताई थी। <clears throat> 40 बी वैल्यू है, बट 40 वैल्यू आपके काम की वैल्यू नहीं है, बोलो क्यों? क्योंकि आपको पता आप 40 अंकों से <clears throat> fail हो गए, आपको पता है आप 40 अंकों से फेल हो गए, बट ये नहीं पता कितने परसेंट से फेल हुए। अगर मैं बोलता बच्चे मैं 40 अंकों से फेल हो गया, मैं 2 परसेंट से फेल हो गया या मैं 3 परसेंट से फेल हो गया, फिर वो 40 वैल्यू 2 या 3 की होती। अब ये बताओ बच्चे रियल में पास होने के लिए कितने अंक चाहिए? 33 परसेंट। और सोच के देखो 125 नंबर मेरे आए, 125 नंबर मेरे आए और मैं 40 अंकों से फेल हूं मेरे भाई, तो मैं पास कितने में आ जाता? बच्चे बोलो मैं पास कितने में आ जाता? मैं एक सौ पैंसठ नंबर में पास आ जाता। तो बताइए 165, एक सौ पैंसठ वैल्यू किसकी? 33, 33 की। बताने की इसके मैक्सिमम कितने नंबर ले सकता हूं? टोटल तो नंबर 100 होते हैं परसेंट के लिए, ठीक है। किस पे कट गया बोलो बच्चे? 5 पे 500। पूरी जो परीक्षा वो 500 नंबर की है, अगर आप सारे के सारे सही करके आओ तो आप 500 नंबर ले सकते हो। बोलो बच्चे 5 पे कटेगा ना, 5 3 15, 1 5 3 15 1 16, बोलो हाँ है ना। तुरंत वैल्यू किसकी चाहिए किसकी? डूबते को तिनके का सहारा। बोलो बच्चे 125 नंबर मेरे आए और मैं 40 नंबर से फेल था, सोच के देखो मैं पास कितने में होता। 125 नंबर मेरे आए, सोच के देखिए बच्चे 125 नंबर मेरे आए और मैं 40 नंबर से फेल था, तो पास कितने में हो जाता? 165, एक सौ पैंसठ में। तुरंत वैल्यू किसकी चाहिए जिसकी? बोलो हाँ है ना भाई सबकी। तुरंत वैल्यू किसकी चाहिए किसकी? जल्दी से बताइए। आपको मैंने वादा किया था, याद करो, हर एक वादा निभाऊंगा बच्चे, हर एक वादा निभाऊंगा। आपको अपने माँ बाप का सपना साकार करना है, वो माँ आपका सपना नहीं है बच्चे, जो आपके माँ बाप ने आपके लिए सपना देखा वही मैंने देखा है। ध्यान रखना, आपका सपना, आपके माँ बाप का सपना और मेरा सपना सबका एक जैसा है। ध्यान रखना, बिल्कुल बिंदास तरीके से, गजब के तरीके से तैयारी करते रहो, बिल्कुल गजब के तरीके से तैयारी करते रहो। एक विद्यार्थी टेस्ट पेपर में महत्तम प्राप्त 100, 150, 200 की परीक्षा हुई, एक में एक के 90% नंबर आए, पहले सौ में से मेरे नब्बे परसेंट आए, दूसरे पेपर मेरे सिक्सटी परसेंट आए और तीसरे मेरे चौवन परसेंट आए। तो बताइए उसका कुल प्राप्त परसेंट कितना है, कितना सिंपल है। सौ का नाइन्टी परसेंट तो नब्बे नंबर आए, बोलो बच्चे अरे आमरो सारे, कुल देख लो कितने आए। डेढ़ सौ का सिक्सटी परसेंट ये भी नब्बे नंबर होते हैं, अरे आमरो सारे, और दो सौ का चौवन परसेंट एक सौ आठ नंबर होते हैं। तो कुल मिला के मेरे नंबर कितने आए, आठ, नौ और नौ अठारह और दस अट्ठाईस, टू एटी एट, दो सौ अट्ठासी नंबर आए। दो सौ अट्ठासी नंबर कितने में से आए, सौ, दो सौ, चार सौ पचास में से आए। कितने में से आए बोलो बच्चे, साढ़े चार सौ में से आए। परसेंट के लिए गुणा में क्या करेंगे, सौ करेंगे। परसेंट के लिए गुणा में क्या करेंगे, सौ करेंगे। कितना आंसर आ जाएगा बच्चे देखते हैं। काटा पेटी करते रहो बिल्कुल बिंदास तरीके से, मजेदार तरीके से, है काटा पेटी करते रहो बिल्कुल बिंदास तरीके से और मजेदार तरीके से, ठीक है ना। जीरो से जीरो कैंसिल कर दो, नौ पे चला जाएगा, नौ पांच पैंतालीस, नौ गुणा में तीन सत्ताईस, नौ गुणा में दो अठारह, पांच यहाँ पे कितना आ गया दस, और बत्तीस गुणा में दो सिक्सटी फोर, चौसठ परसेंट। परसेंट बनाने के लिए गुणा में सौ करते हैं, सबको पता है चौसठ परसेंट अंक मेरे ओवरऑल आए। तीन पेपर हुए थे मेरे बच्चे, यार कितना सिंपल सा कंसेप्ट है। तीन पेपर हुए थे, एक पेपर सौ नंबर का था भाई, एक डेढ़ सौ का था, एक दो सौ का था। सौ का नाइन्टी परसेंट कोई बच्चा मना नहीं करेगा, नब्बे होता है। डेढ़ सौ का सिक्सटी परसेंट कोई बच्चा मना नहीं करेगा, फिर भी नब्बे होता है। दो सौ का चौवन परसेंट कोई बच्चा मना नहीं करेगा, एक सौ आठ होता है। तो कुल नंबर कितने आ गए दो सौ अठासी। कितने में से सबका जोड़ किया, टोटल नंबर आए कितने में से आए वो नीचे आता है, परसेंट के लिए गुणा में सौ करते हैं। बिल्कुल बिंदास तरीके से सारे दोस्त चलते रहेंगे आगे और बिल्कुल एंजॉय करते रहेंगे, बिल्कुल एंजॉय करते रहेंगे। हम्म। अजय टेस्ट पेपर में 85 परसेंट, सेवेंटी परसेंट और 65 परसेंट तथा 60 परसेंट अंक हासिल किया। चार पेपर हुए थे जिसके अधिकतम अंक 100, 120, 140 और 160 थे। अधिकतम अंक ये थे, मतलब परीक्षा इतने नंबर की थी। उसका कुल प्राप्तांक परसेंट कितना आ गया? शाबाश, एक बार आप जल्दी सोचो, एक बार आप सोचो शाबाश जल्दी से। वही सेम क्वेश्चन है, पिछले जैसे वाला सेम क्वेश्चन है बच्चे। ये एक गजब का बैच मेरा कर्मयोद्धा, छोटा भाई है ये उसका, निश्चय बैच वालों का। हम्म, डूबते को तिनके का सहारा याद रखना। हम्म, डूबते को तिनके का सहारा ध्यान रखना बच्चे, डूबते को तिनके का सहारा। ये बताइए, सौ चार परीक्षा हुई थी, एक पेपर कितने नंबर का था? सौ नंबर का था। दूसरा पेपर कितने नंबर का था? 120 का था। तीसरा पेपर 140 का था और चौथा पेपर 160 नंबर का था। ये चार पेपर हुए थे। फर्स्ट एग्जाम में मेरे कितने आए? 85% आए। दूसरे पेपर, पूरी रकम लिख रहा हूं बच्चे, दूसरे पेपर में मेरे 70% नंबर आए। तीसरे पेपर में मेरे 65% नंबर आए और चौथे पेपर में मेरे 60% नंबर आए। ये चारों में परसेंट मेरे आए। ठीक है भाई, तो सारे बच्चे बताइए, कोई धुरंधर मना ना करे, मार्कर आएगा बाहर, कोई बच्चा मना ना करे मेरे बच्चे। 100 का पिचासी परसेंट तो 85 ही होता है, हाँ बरो, हाँ। 120 का 70 परसेंट एटी फोर चौरासी होता है, हाँ बरो, बारह सात चौरासी दो जीरो कट जाएगी।
140 का पैंसठ परसेंट, हाँ ये निकाल लो बच्चे, 140 का पैंसठ परसेंट, पैंसठ बटा सौ, ठीक है ना। डायरेक्ट कटने में आप थोड़े से गड़बड़ी में आ जाओगे, जीरो से जीरो काट दिया, पांच दो दस, तेरह गुणा पांच पैंसठ, दो आ गया सात, तेरह सात इक्यानवे नंबर यहां से आए, ठीक है। सोलह गुणा छह छियानवे, दो जीरो कट जाएगी, छियानवे नंबर यहां से आए। तो कुल नंबर मेरे कितने आगे बच्चे वो देखो, कुल नंबर कितने आगे, पांच और चार नौ और एक दस और छह सोलह, छह लिखा एक कैरी किया, आ नौ नौ अठारह और नौ सत्ताईस, छत्तीस में से कम पैंतीस, मतलब आपके तीन सौ छप्पन नंबर, मतलब जोड़ किया मैंने, तीन सौ छप्पन नंबर आए। कितने में से, कुल परीक्षा कितने की थी, सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पांच सौ बीस की। जोड़ किया बच्चे, सबका जोड़ देखो, सौ और दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पांच सौ बीस। बोलो बच्चे कुल परीक्षा कितने नंबर की थी, पांच सौ बीस की। परसेंट के लिए गुणा में क्या करेंगे, सौ करेंगे। परसेंट के लिए गुणा में सौ करते रहेंगे और बिल्कुल बिंदास तरीके से चलते रहेंगे, बिल्कुल बिंदास तरीके से चलते रहेंगे। हाँ पॉइंट में आए तो आने दो, क्या बात है, पॉइंट में आए तो बच्चे आने दो, कोई फर्क ही नहीं पड़ना। हाँ आधा किया कितना हो जाएगा छब्बीस, इसका आधा किया कितना आ गया पांच, इसका दो पे काटा बोलो कितना आ गया तेरह, इसको दो पे काटा कितना आ गया तेरह पे कट जाता क्या, तेरह नहीं तेरह, दो पे काटा दो एक, सत्रह गुना दो ये आ गया, ठीक है। हाँ तेरह एक तेरह चार, पूरा पॉइंट में अप्रोक्स थे थर्टीन किसके डिवाइड में, एक ही बात देख लो, क्यों काउंटिंग में टाइम वेस्ट करो। तेरह किसके डिवाइड में, इसके डिवाइड में तेरह नहीं है, इसके भी तेरह नहीं है, इसके भी थर्टीन नहीं है, तो क्यों टाइम वेस्ट करो, सही है ना। अड़सठ सही छह बटा तेरह, क्यों टाइम वेस्ट करना था, यहीं पे छोड़ देना था मेरे बच्चे। तेरह आते वहीं पे छोड़ दो, वो या ऑप्शन देख लिया करो, ऑप्शन का सहारा लिया करो मेरे बच्चे, ऑप्शन का सहारा लिया करो मेरे भाई, ठीक है ना। तुरंत मेरे विचार से <clears throat> याद रखना, जोर जोर से आपको एक बात बोलनी है, बोलो डूबते को तिनके का सहारा। अरे सारे बच्चे बोलो, सारे कर्मयोद्धा बोलो, डूबते को तिनके का सहारा। मैं बार बार आपके कमेंट चल रहे, कितने गजब के शाबाश, कितने गजब के एक तरफा जवाब चल रहे हैं, बट बच्चे मैं आपका <clears throat> comment पे ध्यान नहीं देता, पता नहीं क्यों। आज मैं किसी भी कमेंट का, जैसे कल भी यही हुआ था, मैं किसी भी कमेंट का आपको जवाब नहीं देता, पता है क्यों? क्योंकि फिर डाउट, डाउट का जो है मिशन हमारा खत्म हो जाएगा। टॉपिक नहीं चल रहा बच्चे, डूबते को तिनके का सहारा चल रहा है। अरे ये टॉपिक नहीं चल रहा, ये डूबते को तिनके का सहारा चल रहा है, ध्यान रखना, ताकि घर में जाके आप पढ़ाई करो। अगर कोई बच्चा यहाँ पे क्लास से नहीं लगाई तो मैं चाहता हूं उसको समझ नहीं आना चाहिए, पता है क्यों? जिसने क्लास से नहीं लगाई परसेंटेज की उसको समझ नहीं आना चाहिए, वरना वो क्लास से कराएगा नहीं, वो तो डाउट डाउट ले लेगा, वो तो सिर्फ तिनके के सहारे चलना स्टार्ट कर देगा। ऐसे नहीं होता बच्चे। एक कॉलेज में लड़के और लड़कियां तीन दो के अनुपात में हैं, <clears throat> बॉयज और गर्ल्स, अच्छा लगा होगा आपको, तीन दो के अनुपात में, यानी तीन लड़के तो दो लड़कियां। परसेंट है ना, तो सबसे अच्छी बात है लास्ट में जीरो लगा लो बच्चे। परसेंट सौ का इजी होता ना, इसलिए जीरो लगा दो। पता है ना, रेशियो के अंदर बता दिया है, रेशियो के अंदर गुणा किसी से भी किया जा सकता है। इसको भी सौ से गुणा किया, यानी तीन सौ लड़के और दो सौ लड़कियां हैं। <clears throat> यदि लड़कों का पच्चीस परसेंट।
तथा लड़कियों का बीस परसेंट वयस्क है, मतलब वो है अठारह अडल्ट है, लड़कियों का पच्चीस परसेंट, लड़कों का सॉरी लड़कों का पच्चीस परसेंट कितना हो गया पिचहत्तर, पिचहत्तर लड़के अडल्ट हैं और लड़कियों का बीस परसेंट यानी चालीस लड़कियां भी अडल्ट है। ठीक है बच्चे, क्या पूछा गया है तो कितने प्रतिशत छात्र वयस्क नहीं है, अडल्ट नहीं है। पहले ये देख लो ना कितना परसेंट है। <clears throat> इनका जोड़ किया पांच सात और चार ग्यारह, एक सौ पंद्रह, एक सौ पंद्रह बच्चे अडल्ट है, कितने में से पांच सौ में से, तीन सौ दो सौ पांच सौ में से। परसेंट के लिए गुणा में सौ कर देंगे मेरे भाई, दो जीरो से दो जीरो उड़ा देंगे, पांच गुना में दो दस, पांच गुना में तीन पंद्रह, पता है ना तेईस परसेंट, तेईस परसेंट लोग अडल्ट हैं। सबको पता है टोटल परसेंट सौ होती है, अगर सौ परसेंट में से तेईस परसेंट अडल्ट है तो बोलो बच्चे कितने बच गए, सेवेंटी सेवन परसेंट जो है वो अडल्ट नहीं है, वयस्क नहीं है। <clears throat> आपसे ही पूछा था कितने अडल्ट नहीं है तो आंसर आ जाएगा सेवेंटी सेवन परसेंट। बोलो बच्चे, आपसे यही पूछा था कि अगर मैं कहता हूं इस क्लास में, अगर मैं कहता हूं बच्चे इस क्लास में तेईस परसेंट बच्चे अठारह वर्ष से ऊपर आयु के, बोलो भाई अगर मैं कहता हूं इस क्लास में तेईस परसेंट, ट्वेंटी थ्री परसेंट बच्चे अठारह साल से ऊपर के हैं तो बताओ कितने अठारह साल से कम के, तो आंसर आएगा सेवेंटी सेवन परसेंट। इस तरीके से कारवां बढ़ता रहेगा और मेरा गजब का कर्मयोद्धा बैच आगे चलता रहेगा। मेरा गजब का प्यारा प्यारा बैच। सेम क्वेश्चन अगला जल्दी आप बताओ, सेम क्वेश्चन अगला आप जल्दी बताओ सारे दोस्त।
एक के अनुपात में क्या जाएगा, तीन गुना तीन हो जाएगा। तो तीन डिग्री कौन सा ये वाला कौन, तो इसके सामने की भुजा कौन सी है, ये ये कितना हो जाएगा, ये कहा था इस वाले त्रिभुज में ये तीन है तो ये भी तीन हो जाएगा। तो सभी बच्चों को आया समझ में? या ये वाला
एक कक्षा में लड़के तथा लड़कियों का, एक कक्षा में लड़के तथा लड़कियों का अनुपात चार एक है। एक क्लास में बच्चे बॉयज एंड गर्ल्स, एक क्लास में लड़के तथा लड़कियों का रेशियो चार अनुपात एक है, तो सबसे अच्छी बात है चार सौ और सौ मान लो। अब ये कह रहे होंगे बार बार ये चार सौ और सौ क्यों माना, अरे लास्ट में दो जीरो कर लो, परसेंटेज ही होता है। अरे जिस नंबर के लास्ट में, अरे धुरंधरो, अरे अनाड़ियो, ओ अनाड़ियो, <clears throat> जिस नंबर के लास्ट में दो जीरो होता है उसका परसेंटेज ही होता है। अगर आप चार और एक मान के करेंगे तो भी से आएगा, चालीस और दस से भी से आएगा, चार सौ और सौ से थोड़ी सी काउंटिंग ठीक हो जाएगी। यदि पिचहत्तर परसेंट लड़के तथा सत्तर परसेंट लड़कियां छात्रवृत्ति मिलती है, यानी पिचहत्तर परसेंट लड़के, इसका पिचहत्तर परसेंट, पिचहत्तर परसेंट करेंगे बोलो कितना हो जाएगा बच्चे, पिचहत्तर परसेंट, पिचहत्तर बटा सौ यानी कितना, तीन सौ बच्चों को छात्रवृत्ति मिलती है। लड़कियों को कितने को, सत्तर परसेंट लड़कियों को छात्रवृत्ति मिलती है, इसका मतलब सत्तर लड़कियों को भी छात्रवृत्ति मिलती है। पूछा क्या है तो कितने प्रतिशत छात्रों को छात्रवृत्ति नहीं मिली, नहीं मिली पूछा है ना, तो पहले मिलने वाले देख लो बच्चे, तीन सौ सत्तर, कुल मिला के 370 बच्चों को छात्रवृत्ति मिली। कितने में से मेरे बच्चे? 500 में से। परसेंट के लिए गुणा में 100 करो, अरे नाड़ियों परसेंट के लिए गुणा में 100 करो, दो जीरो से दो जीरो काट दो, पांच सात पैंतीस, कितना बच गया? दो पांच चार बीस, सेवेंटी फोर, चौहत्तर परसेंट लोगों को छात्रवृत्ति मिली है, तो कितने को नहीं मिली होगी? 100 में से घटा दो, ट्वेंटी सिक्स, छब्बीस परसेंट को छात्रवृत्ति नहीं मिली। ये बताना था नहीं मिली वाला। कितने परसेंट बच्चों को छात्रवृत्ति नहीं मिली? अरे मिलने वाले देख लो। अगर मैं कहता हूं इस क्लास में, अगर मैं कहता हूं इस क्लास में 74% को, अरे 74% अनाड़ियों को छात्रवृत्ति मिली है। अगर मैं कहता हूं इस क्लास में 74% अनाड़ियों को छात्रवृत्ति मिली है, तो बताइए कितने परसेंट अनाड़ियों को स्कॉलरशिप नहीं मिली? टोटल परसेंट 100 होता है, 100 में से 74 चला गया तो 26% आ जाएगा। ये मेरे अनाड़ी, ये गजब के अनाड़ी खिलाड़ी बनते जा रहे हैं। अब ये अनाड़ी खिलाड़ी में चेंज हो रहे हैं बच्चे। अब यहाँ पे 36 से लेके 38, दो तीन क्वेश्चन इकट्ठे करेंगे एक पर है बच्चे, कई सारे, थोड़ा ध्यान दो। एक परीक्षा में एक प्रतियोगी अधिकतम अंक का 25% अंक प्राप्त करता है तथा 60% अंक से असफल हो जाता है, लेकिन दूसरा प्रतियोगी 60% नहीं आना, 60 मार्क्स आने थे बच्चे। हाँ इंग्लिश में सही है, इंग्लिश में सही है, इंग्लिश में सही है बच्चे, हिंदी में थोड़ा सा गड़बड़ हो गया। हाँ, तथा 60 अंकों से असफल हो जाता है, लेकिन दूसरा प्रतियोगी 42% अंक प्राप्त करता है, अनिवार्य अंक से 8 अधिक प्राप्त होता है। अब मेरे को बताओ, दोनों बंदों का नाम लिख रहा हूं, मेरे 25% नंबर आए, सुनो ध्यान से, मेरे 25% नंबर आए और मैं फेल हो गया कितने से? 60 नंबर से फेल हो गया, यानी 5 से 60 कम है। दूसरे दोस्त के 42% नंबर आए, दूसरे दोस्त के 42% नंबर आए और वो पास होके 8 अंक अधिक ले गया, तो इनका जो अंतर है वो 68 का माना जाएगा, पता है ना, ये परसेंटेज मैंने बताया था। अगर बच्चे पहली बात तो एक बात ध्यान रखना, एक बात तो ये ध्यान रखना, पहली बात ये ध्यान रखना, कभी भी डिफरेंस माइनस का नहीं होता। अगर मैं कह दूं बच्चे एक बंदे की आयु है 40 साल, एक बंदे की 38 साल, अंतर कितने का? 2 वर्ष का। अगर मैं पहले बोल दूं एक बंदे की 38 एक की 40, तो भी अंतर 2 वर्ष का, हमेशा बड़े में छोटा घटाते हैं। अगली बात सुनो बच्चे, अगर दो प्लस प्लस के हैं उनका डिफरेंस करना हो तो भी बड़े में छोटा घटा दो, अगर दोनों माइनस माइनस के हैं तो भी बड़े में छोटा घटा दो, वही डिफरेंस होता है। बट एक प्लस और एक माइनस हो तो दोनों का जोड़ करो, वो डिफरेंस होता है। एक 60 रुपए, मैं 60 रुपए कर्जे में हूं, आपके पास 8 रुपए हैं, तो अंतर 68 का माना जाएगा बच्चे। आपके बराबर आने के लिए मेरे, मेरे को पहले 60 रुपए का कर्जा उतारना पड़ेगा, आपके बराबर आने के लिए पहले मेरे को 60 रुपए का कर्जा उतारना पड़ेगा, फिर 8 रुपए कमाने पड़ेंगे। तो 68 वैल्यू किसकी बोलो बच्चे? हाँ, अंतर 12 में से सात गया, सॉरी पांच गया सात, और ये कितना आएगा सत्रह परसेंट की। चाहिए क्या? टोटल अंक, कुल अंक पूछे तो गुणा में सौ, कितना आ गया? चार सौ। पूरी परीक्षा चार सौ नंबर की थी। बोलो बच्चे, पूरी परीक्षा कितने नंबर की थी? चार सौ नंबर की थी। अधिकतम अंक पूछा गया, आप क्वेश्चन देखते हैं बच्चे क्या पूछा गया है। हाँ, अधिकतम प्राप्त अंक कितना? चार सौ, शाबाश। मैक्सिमम मार्क्स कितना था? चार सौ। परीक्षा कितने नंबर की थी? बोलो बच्चे, चार सौ नंबर की थी। पूरी परीक्षा चार सौ नंबर की थी। सेकंड क्या पूछा है? सफल होने के लिए आवश्यक अंक, सफल होने के लिए कितने नंबर चाहिए? हाँ बोलो बच्चे, क्वेश्चन क्या था एक बार फिर सुनो। क्वेश्चन ये था, मेरे पच्चीस परसेंट अगर अंक आते हैं, अगर मेरे पच्चीस परसेंट अंक आते हैं तो मैं फेल होता हूं, कितने नंबरों से? सिक्सटीन नंबरों से। और अगर मेरे बयालीस परसेंट अंक आते हैं तो मैं पास हो गया, कितने नंबर ज्यादा ले गया? आठ नंबर ज्यादा ले गया। डिफरेंस कितने का? अड़सठ का। वैल्यू किसकी? सत्रह की। बताना किसका था? सौ। तो टोटल अंक कितने थे? चार सौ नंबर की थी। परीक्षा कितने नंबर की थी? चार सौ नंबर की थी। अब बताइए बच्चे, सफल होने के लिए आवश्यक अंक क्या थे? तो मेरे आए पच्चीस परसेंट, तो चार सौ का पच्चीस परसेंट होता है, चौथा हिस्सा तो मेरे आए थे, यानी सौ नंबर तो मेरे आए थे। अब सौ नंबर आने के बावजूद भी मैं फेल था सिक्सटी नंबर से, तो बोलो पास कितने में आता? एक सौ साठ में। बोलो बच्चे, सौ नंबर आने के बावजूद भी मैं फेल था सिक्सटी मार्क्स से। बोलो बच्चे हाँ ब्रो सारे, सौ नंबर आने के बावजूद भी मैं सिक्सटी नंबर से फेल था, तो बोलो पास कितने में आ जाता? वन सिक्सटी। इसका आंसर आएगा बीस, शाबाश। अगला थर्टी एट बीस पर है, सफल होने के लिए कितने प्रतिशत अंक चाहिए? एक सौ साठ में मैं पास आ जाता। परीक्षा कितने नंबर की थी बोलो बच्चे? चार सौ नंबर की। अब बताओ एक सौ साठ में मैं पास आता हूं, कितने में से? चार सौ में से। सबको पता है जिसके बारे में पूछा जाए वो ऊपर आएगा, कितने में से वो हमेशा नीचे आएगा। परसेंट बढ़ाने के लिए गुणा में सौ करेंगे, डूबते को तिनके का सहारा। अरे बोलो डूबते को तिनके का सहारा, चालीस परसेंट में मैं पास आ जाऊंगा। कौन सा ऑप्शन? डी। यहाँ पे तीनों क्वेश्चन छत्तीस, सैंतीस, अड़तीस तीनों उसी पर डिपेंड थे। एक बार लिखो ध्यान से, तीनों इसी पर डिपेंड थे। बोलो क्या मेरे नंबर कितने आए? पच्चीस परसेंट। अगर मैं पच्चीस परसेंट अंक लेता हूं तो मैं साठ नंबर से फेल हो गया। दूसरा दोस्त बयालीस परसेंट अंक लेता है तो वो पास होके आठ नंबर ज्यादा ले गया। डिफरेंस कितने का? आठ का। परसेंट में डिफरेंस कितने का? सेवनटीन सत्रह का। डिफरेंस अड़सठ का, अड़सठ वैल्यू किसकी? सत्रह की। चाहिए टोटल तो गुणा में सौ कर देंगे। बिल्कुल बिंदास तरीके से मेरे को लग रहा है बच्चे, बिल्कुल बिंदास तरीके से सारी बातें चलती रहेगी और आपका ये कारवां बनता रहेगा। अपने माँ बाप का सपना, वो पल सोचिए बच्चे, उस मंजर को सोचिए जब सीने पर वर्दी और कंधे पर स्टार होंगे, ठीक है ना, अपने माँ बाप के सामने आप आओगे तो वो पल को सोचिए, वो पल सोचिए जब आप मेरे सामने आओगे बच्चे। बहुत गजब का पॉइंट, बहुत ही गजब की बात। उस पल के लिए जी जान लगा दो, उस पल के लिए जी जान लगा दो।
<clears throat> बिल्कुल बच्चे, उस पल के लिए जी जान लगा दो। जिस रूम में पढ़ो मेरे कर्म योद्धाओं, अपने मम्मी पापा की फोटो लगा के पढ़ा करो, कोई गलत काम नहीं करोगे। कोई गलत काम करने से पहले अपने मम्मी पापा की फोटो जरूर देखा करो, कोई गलत काम नहीं करोगे। शाबाश। <clears throat> देखिए बच्चे, ए थर्टी परसेंट अंक हासिल करके पंद्रह अंकों से असफल हो गया, मेरे तीस परसेंट अंक आ भी गए और मैं पंद्रह अंकों से फेल हो गया। दूसरा बंदा बी जो वो चालीस परसेंट अंक हासिल किया और आवश्यक अंक से पैंतीस अंक अधिक ले गया, वो पैंतीस अंक ज्यादा ले गया, वहां पे वो असफल था। वो सेम पिछले वाला क्वेश्चन आ गया बच्चे। अगर मेरे थर्टी परसेंट अंक आते हैं, अगर मेरे थर्टी परसेंट अंक आते हैं तो मैं पंद्रह से फेल हो गया, पंद्रह नंबर कम रह गया बच्चे, पंद्रह नंबरों से फेल हो गया। दूसरे दोस्त के चालीस परसेंट अंक आए और वो पास होके पैंतीस नंबर ज्यादा ले गया। तो बताओ बच्चे नंबर में कितने का अंतर है? पचास का। बोलो भाई, मैं पचास पंद्रह रुपए कर्जे में हूं, आपके पास पैंतीस रुपए हैं, आपके बराबर आने के लिए पहले पंद्रह रुपए मेरे को कर्जा उतारना पड़ेगा, फिर पैंतीस रुपए कमाने पड़ेंगे, तो कुल पचास रुपए कमाने पड़ेंगे। वैल्यू किसकी? दस की। टोटल अंक पूछे तो गुणा में सौ कर देंगे, टोटल अंक पूछे तो गुणा में सौ कर देंगे, कितनी परीक्षा है? पांच सौ नंबर की। बोलो भाई हाँ है ना, ये तो नहीं पूछा। सफल होने के लिए कितने आवश्यक अंक चाहिए, कितने परसेंट अंक चाहिए? तो बताओ <clears throat> अब चार सौ पांच सौ नंबरों की परीक्षा है, पांच सौ का तीस परसेंट आपको डेढ़ सौ नंबर लेने पड़ेंगे। सॉरी डेढ़ सौ आए मेरे, पांच सौ का तीस परसेंट मेरे डेढ़ सौ आए और मैं पंद्रह नंबरों से फेल हूं, इसका मतलब मैं एक सौ पैंसठ में पास आऊंगा। एक सौ पैंसठ नंबर लेने पड़ेंगे बच्चे, कितने में से? पांच सौ में से, और परसेंट के लिए गुणा में सौ कर दो, तुरंत उत्तर आ जाएगा। दो जीरो से दो जीरो काट दो, पांच तीन पंद्रह, एक पांच तीन पंद्रह, थर्टी थ्री, तैतीस परसेंट नंबर लेने पड़ेंगे तो मैं पास आऊंगा। थर्टी थ्री परसेंट, तैतीस परसेंट अंक आपको लेने पड़ेंगे तब जाके बच्चे मैं पास आऊंगा। बोलो भी हाँ है ना सब दोस्तों की? बिल्कुल बिंदास तरीके से करते रहो बच्चे। या एक काम करो, पांच सौ तीस परसेंट तो मेरे पहले आए थे, पंद्रह नंबर से मैं फेल था, तो पंद्रह कितना परसेंट होता है पांच सौ का? बोलो बच्चे, पंद्रह बटा पांच सौ गुना में सौ, तीन परसेंट, यानी तीस और तीन तैतीस वैसे भी कर सकते थे। पंद्रह नंबर से मैं फेल था, यानी पंद्रह जो है वो कितने होते हैं पांच सौ का? पंद्रह बटा पांच सौ गुना में सौ, तीन परसेंट होते हैं। अरे बोलो सारे धुरंधर, पंद्रह जो है वो कितना परसेंट होता है पांच सौ का? तो पंद्रह बटा पांच सौ गुना में सौ यानी तीन परसेंट। इसका मतलब मैं तीन परसेंट अंक और ले लूंगा, तीस मेरे आगे थे, तीन आती मैं तैतीस में पास हो जाऊंगा। बिल्कुल बिंदास तरीके से चलते रहो बच्चे, <clears throat> गजब के तरीके से चलते रहो, ऐसे कारवां बनता रहेगा, ऐसे कारवां बनता रहेगा। एक विज्ञान की परीक्षा में कुल छात्रों का औसत प्राप्त अस्सी था, जितने भी कुल बच्चे थे उनको सबके अस्सी नंबर आए थे। यार सिंपल एवरेज का क्वेश्चन इसमें डाल दिया। यदि दस परसेंट छात्रों का औसत प्राप्त पचानवे था, उनमें से दस परसेंट का औसत क्या है? पचानवे पिचानवे है, तथा बीस परसेंट का नब्बे है, तो शेष का क्या है? वैसे तो एवरेज का टॉपिक है, औसत का है। सारे टोटल सौ बच्चे मानते हैं, हाँ सारे हम सौ बच्चे मानते हैं, परसेंट का मतलब सारे सौ होते हैं, और सबका औसत अस्सी था, तो टोटल कितने नंबर थे बच्चे? आठ हजार नंबर थे। कुल मिला के आठ हजार नंबर थे, टोटल परसेंट सौ होता है इसलिए सौ माना। सबको पता है एवरेज में सिखाएंगे क्या नंबर है क्या एवरेज है, गुना करेंगे वो टोटल बनेगा।
दस परसेंट छात्रों का औसत पिचानवे था, यानी दस बच्चों का औसत तो क्या था, नाइन्टी फाइव पिचानवे था, तो कितना आ जाएगा, पिचानवे गुना में दस, साढ़े नौ सौ नंबर थे, उनके साढ़े नौ सौ नंबर थे। हाँ, दस परसेंट छात्रों का औसत पिचानवे था, यानी साढ़े नौ सौ नंबर थे। बीस परसेंट छात्रों का औसत नब्बे था, यानी अगले बीस नंबरों का औसत कितना था, नाइन्टी, तो बीस गुना में नाइन्टी कितना होता बच्चे, बीस गुना में नंबर, उनके नंबर अठारह सौ थे। अभी बताइए बाकियों के नंबर कितने बच गए, तो ये घटा दो मेरे बच्चे, बाकियों के नंबर कितने बच गए घटा दो। हाँ, जीरो और दस में से पांच गया पांच, और नौ में से नौ गया, ये एक और ले आओ बच्चे दो, और दो यहां से चला गया छह, छह में से एक गया पांच, बावन सौ पचास नंबर लेने पड़ेंगे। कितने बच्चे रह गए, सौ में से तीस चले गए, सत्तर बच्चे, तो एवरेज क्या लेना पड़ेगा, जीरो से जीरो काट दो, हाँ सात सात उनचास, कितना बच गया तीन सात पांच पैंतीस, सेवेंटी फाइव परसेंट, पिचहत्तर परसेंट। कुछ नहीं किया बच्चे, वैसे ही परसेंटेज का टॉपिक नहीं है मेरे भाई, एक बार लिख लो, ये एवरेज का औसत वाले का लिखो ध्यान से।
एक का मान कितना तीस, आधा कितना हो जाएगा पंद्रह, कितना आएगा बच्चा एक सौ पाँच। खत्म, खत्म बच्चा। कुछ बच्चे इतने शरारती हैं जो दक्षिणा देना अभी भी बेटा पढ़ लो।
एक परीक्षा में कुल छात्रों का औसत प्राप्त अस्सी था, सारे सौ बच्चे मान लिए, और सौ का एवरेज अस्सी था, यानी कुल नंबर आठ हजार थे। उनमें से दस परसेंट छात्रों का औसत पचानवे रहा, यानी दस बच्चों का एवरेज पचानवे, पिचानवे रहा, तो कितने नंबर आ गए नौ सौ पचास। अगले जो बीस बच्चे उनका प्राप्त नब्बे रहा, तो कितने नंबर आ गए अठारह सौ। इतने नंबर पर घटा दें तो बावन सौ पचास नंबर बच गए। ये कितने नंबर बच्चों के, सत्तर बच्चों के बच गए, तो सत्तर से भाग कर दिया, एक का कितना आ गया सेवेंटी फाइव। बिल्कुल बिंदास तरीके से चलते रहेंगे और कारवां बनता रहेगा बच्चे, और कारवां गजब का बनता रहेगा। एक परीक्षा में तीन पेपर हैं, एक अभ्यर्थी एक बच्चे को उत्तीर्ण होने के लिए कुल प्राप्त का पैंतीस परसेंट अंक प्राप्त करना है ओवरऑल। पहले पेपर में वह डेढ़ सौ में से बासठ अंक प्राप्त करता है, दूसरे में एक सौ पचास में से पैंतीस नंबर लेता है, तीसरे पेपर एक सौ अस्सी अंक में से कितना अंक प्राप्त करे ताकि वह पास हो जाए मेरे भाई। अब ये बताइए डेढ़ सौ में से मेरे कितने नंबर आए, लिखे जैसे रकम लिख रहा है वैसे लिखते रहे, कुछ भी नहीं है। डेढ़ सौ में से मेरे बासठ नंबर आए, ठीक है। दूसरे पेपर में मेरे बच्चे डेढ़ सौ में से पैंतीस नंबर आए, डेढ़ सौ में से पैंतीस नंबर आए, ठीक है। और जो तीसरा पेपर हुआ था वो कितने नंबर का था, हम्म, हम्म,
कितनी है?
पैंतीस परसेंट अंक लेना है। पहले पेपर में डेढ़ सौ में से बासठ अंक प्राप्त करता है, दूसरे पेपर में डेढ़ सौ में से पैंतीस अंक प्राप्त करता है, तीसरे पेपर एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी नंबर का था। यहाँ पे कितने नंबर लेने ये हमें बताना है। पास होने के लिए मेरे को पैंतीस परसेंट अंक चाहिए। तो सारे बच्चे बताओ परीक्षा कितने नंबर की हो गई भाई? परीक्षा हो गई डेढ़ सौ और डेढ़ सौ तीन सौ और डेढ़ सौ साढ़े चार सौ और तीस, चार सौ अस्सी नंबर की हो गई। परीक्षा हो गई भाई चार सौ अस्सी नंबर की। और पास होने के लिए चार सौ अस्सी का पैंतीस परसेंट चाहिए, यानी मैं पास कब आऊंगा, इसका पैंतीस परसेंट लूंगा तो पैंतीस परसेंट कितना होता है, जीरो से जीरो काट दो, पांच दो दस, पांच सात पैंतीस, <clears throat> दो पे यहां पे काटा कितना आ गया ट्वेंटी फोर चौबीस, तो सात गुना में चार अट्ठाईस, दो के किया चौदह दो सोलह, एक सौ अड़सठ नंबर मेरे को लेने पड़ेंगे। कुल मिला के एक सौ अड़सठ नंबर मेरे को लेने पड़ेंगे। मैंने ले कितने लिए वो घटा दो बच्चे, पांच और दो सात और छह और तीन नौ, इतने नंबर मैंने ले लिए। तो कितने नंबर और लेने पड़ेंगे बोलो बच्चे, आठ में सात गया एक और यहाँ पे सात, सेवेंटी वन, इकहत्तर नंबर मेरे को और लेने पड़ेंगे। कितने नंबर लेने पड़ेंगे, सेवेंटी वन, इकहत्तर नंबर और लेने पड़ेंगे। कुछ भी तो नहीं है मेरे बच्चे, कुछ भी नहीं है, छोटी छोटी काउंटिंग है, बहुत बड़ी काउंटिंग भी नहीं है। सिंप्लीफिकेशन आने के बाद वो भी आपको बहुत तेज लगेगी, सिंप्लीफिकेशन आने के बाद वो भी आपको बहुत ज्यादा तेज लगेगी। कुछ भी तो नहीं है ये चीजें, कुछ भी नहीं है। फिर देखो ध्यान से, तीन पेपर देके आया बच्चे में, तीन पेपर देके आया। पहली परीक्षा डेढ़ सौ नंबर की थी, दूसरी परीक्षा भी डेढ़ सौ की थी और तीसरी परीक्षा एक सौ अस्सी नंबर की थी। पास होने के लिए मेरे को पैंतीस परसेंट अंक लेने पड़ेंगे। तो कुल मिला के तीनों परीक्षा कितने की थी, डेढ़ सौ और डेढ़ सौ तीन सौ और डेढ़ सौ साढ़े चार सौ, तीस फालतू बच गया था चार सौ अस्सी नंबर का, पैंतीस परसेंट होता है, एक सौ अड़सठ नंबर मेरे को लेने पड़ेंगे। कुल मिला के तीनों पेपरों में मेरे को एक सौ अड़सठ नंबर लेने हैं बच्चे। स्टार्टिंग में दो में कितने आ गए, बासठ और पैंतीस, सत्तानवे नंबर आ गए। एक सौ अड़सठ लेने, कितने और लेने पड़ेंगे, सेवेंटी वन, इकहत्तर नंबर और लेने पड़ेंगे। हाँ, तीसरे पेपर में एक सौ अस्सी अंक में से कितना अंक प्राप्त करें ताकि वे पास हो जाए। बिल्कुल सहमत होना बच्चे, बिल्कुल बिंदास तरीके से चलते रहेंगे और ये कारवां बनता रहेगा, बिल्कुल गजब के तरीके से चलते रहेंगे। चलिए बच्चे देखते हैं, एक स्टूडेंट को 46 परसेंट अंक प्राप्त कर वह पचपन अंकों से असफल हो गया, छियालीस परसेंट मेरे नंबर आए, फिर भी मैं फेल हो गया बच्चे। छियालीस परसेंट अंक मेरे आ भी गए और फिर भी मैं पचपन अंकों से असफल हो गया, नहीं फेल हो गया, पचपन नंबर से मैं फेल हो गया, ठीक है। जबकि दूसरा जो बच्चा था उसके इक्यासी परसेंट अंक प्राप्त होता, जो कि सफल होने के न्यूनतम अंक से पंद्रह ज्यादा है। दूसरे बंदे के इक्यासी परसेंट अंक आए और वो बंदा पास होके पंद्रह नंबर ज्यादा ले गया। इसका मतलब बच्चे दोनों में डिफरेंस कितने का है? हाँ, दोनों में डिफरेंस कितने का है, सत्तर का। मैं अब ये चालीस मत बोल देना बच्चे, आपसे पचपन रुपए कम हूं, कर्जे में हूं बच्चे। आपके बराबर आने के लिए पहले पचपन रुपए का कर्जा उतारना पड़ेगा, फिर पंद्रह रुपए कमाने पड़ेंगे, यानी डिफरेंस कितने का, सेवेंटी, सत्तर का। सत्तर कितने परसेंट की वैल्यू घटाओ बच्चे, ग्यारह में से छह गया पांच की, और सात में से पैंतीस की, बताओ कुल तो गुणा में सौ होता है, टोटल परसेंट तो सौ होता है। इसका मतलब परीक्षा कितने नंबर की है? टू हंड्रेड, दो सौ नंबर की। बोलो बच्चे, कुल परीक्षा कितने नंबर की है? टू हंड्रेड, दो सौ नंबर की है। तुरंत फेंक देंगे आंसर बच्चे, मेरे विचार से बिल्कुल बिंदास तरीके से चलते रहेंगे, अब कोई समस्या आएगी नहीं। जैसा कि आपको वादा किया था बच्चे, जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था मैं एक एक क्वेश्चन के डाउट कराऊंगा। जब मैं रेशियो करा रहा था बोले सर परसेंटेज का वो क्वेश्चन नहीं हुआ। अरे सारे वादे पूरे करेंगे, बट आप ये बताओ जो वादा आपने अपने माँ बाप से किया है, जो वादा आपने अपने मम्मी पापा से किया है कि एक दिन आपको गर्व से सर आपका ऊंचा करवाएंगे, एक दिन आपके सारे सपने पूरे करेंगे, आप भी उस सपने, सपने के लिए लगे हुए हो ना बच्चे, अरे आप भी उस सपने के लिए लगे हुए हो ना, बिंदास तरीके से लगे रहो बच्चे, तभी कारवां बनता रहेगा। एक विद्यार्थी के थर्टी परसेंट अंक प्राप्त होते हैं और वह पांच अंकों से असफल हो गया। मेरे तीस परसेंट अंक आए, मैं पांच नंबरों से फेल भी हो गया। तीस परसेंट अंक मैं लेता हूं और मैं पांच नंबरों से फेल हो गया, ठीक है भाई। और क्या बोला गया है, जबकि दूसरे विद्यार्थी के चालीस परसेंट अंक आए और वह उससे अतिरिक्त से दस अंक अधिक प्राप्त हो गया। दूसरे बंदे के चालीस परसेंट अंक आए और पास होकर दस नंबर ज्यादा ले गया, ठीक है। और क्या बोला गया है, आ, तो पास होने के लिए नंबर कितने चाहिए? कुछ भी नहीं, सारे क्वेश्चन एक जैसे हैं। डिफरेंस कितने का? पंद्रह का। परसेंट में डिफरेंस कितने का? नीचे आता है दस का, चाहिए वैल्यू गुना में सौ। पर आप टोटल कितने हैं, टोटल परीक्षा कितने नंबर की, मैक्सिमम मार्क्स बताने थे बच्चे, तो कितना है? डेढ़ सौ नंबर। मेरे विचार से कारवां बढ़ता रहेगा। अब ये कर्मयोद्धा जो है ना, ये अनाड़ी नहीं रहे, अरे अब ये अनाड़ी खिलाड़ी बनने लगे। शाम को छह बजे, शाम को सिक्स पी एम पे अपना दम दिखाना है आपको, शाम को सिक्स पी एम पे अपना दम दिखाना है, ठीक है। इतने लाइक शेयर सब्सक्राइब, मतलब आपको धुआं ही धुआं कर देना शाम को सिक्स पी एम जब ट्रिग्नोमेट्री के अंदर आप कूदोगे, ट्रिग्नोमेट्री के अंदर कूदोगे तो आपका जलवा अलग ही रहेगा। बिल्कुल बिंदास तरीके से, बेसिक से तरीके से सारी बातें पॉइंट टू पॉइंट आपको बताते रहेंगे। दो विद्यार्थी एक परीक्षा में शामिल होते हैं, एक छात्र को दूसरे से नौ अंक अधिक प्राप्त होते हैं, डिफरेंस यानी एक बच्चे को दूसरे से नौ अंक अधिक मिलते हैं तथा उसके अंक दोनों के अंकों के योग का छप्पन परसेंट है। गजब का कंसेप्ट है, बहुत ही गजब का कंसेप्ट है। उसके जो नंबर आए, यानी अगर मेरे आपसे नौ नंबर ज्यादा आए, वो हम दोनों के टोटल का छप्पन परसेंट है। छप्पन परसेंट का मतलब छप्पन बटा सौ। इसका मतलब अगर मैं छप्पन परसेंट को ब्रेक करूं मेरे बच्चे, छप्पन परसेंट का मतलब होता है छप्पन बटा सौ, यानी मेरे छप्पन नंबर आए अगर हम दोनों के मिला के सौ हैं तो छोटा करें कट गया चार पे, चार एक चार, चार चार सोलह, चार पच्चीस। अगर हम दोनों के मिला के पच्चीस नंबर है ना तो मेरे चौदह है, इसका मतलब चौदह नंबर अगर मेरे हैं तो आपके कितने हो गए बोलो बच्चे, घटाओ ग्यारह नंबर आपके हैं, सही बात है ना। डिफरेंस कितने का हो गया बोलो भाई, तीन का हो गया। रियल में डिफरेंस कितने का है, रियल में डिफरेंस नौ का है, तो नौ वैल्यू किसकी, तीन की। बताना क्या है, कुल प्राप्त किसके, उस बच्चे के ज्यादा वाले के नंबर कितने आए, तो ज्यादा वाले के चौदह नंबर आए तो कितने हो जाएंगे तीन, बयालीस नंबर। ज्यादा वाले के बयालीस नंबर आए, कम वाले कितने आए, नौ वैल्यू किसकी, तीन की।
चाहिए किसकी? ग्यारह के, तो कितना उत्तर आ जाएगा? तैंतीस नंबर उसके आए। बयालीस और तैंतीस, कौन सा ऑप्शन? बयालीस और तैंतीस, कौन सा ऑप्शन? सी ऑप्शन। तुरंत धमाके से मारोगे। ये बहुत ही गजब के तरीके से कराया, एक बार लिखना, ये अच्छे तरीके से आपको बताया, बहुत ही गजब के तरीके से लिखो एक बार ध्यान से, रकम पढ़ो ध्यान से, रकम में उत्तर होता है बच्चे और कुछ नहीं।
दोनों समरूप है तो दोनों समबाहु होंगे।
हम्म।
ये समबाहु है, इसका समबाहु है, समबाहु
रकम को ध्यान से पढ़ो, रकम में ही उत्तर होता है।
चार स्क्वायर
क्वेश्चन की रकम को ध्यान से पढ़ो, रकम में ही उत्तर होता है बच्चे।
इसका निकालो ए पी क्यू और ए पी क्यू को भुजा के लिए
ये पानी कैसे लगे यार यहाँ?
भुजा सी दी हुई है बच्चा
अच्छा वो इससे, इसके ढक से बोतल के।
दे दिया पाँच मतलब ये पाँच।
दो विद्यार्थी एक परीक्षा में शामिल होते हैं, ठीक है भाई। एक छात्र को दूसरे से नौ अंक अधिक मिलते हैं, वैल्यू है जो उसके कुल दोनों को योग का छप्पन परसेंट है। मेरे आपसे नौ नंबर ज्यादा आए जो कि हम दोनों के कुल योग का छप्पन परसेंट है। छप्पन परसेंट का मतलब छप्पन बटा सौ, यानी हम दोनों के मिलके ए और बी के मिलके अगर सौ नंबर आए ना बच्चे, तो ए के छप्पन नंबर है, ये बात है। छोटा किया तो अगर ए के अगर चौदह नंबर है ना, तो ए और बी के मिलके पच्चीस है, तो ए प्लस बी तो बोल रहा हूँ पच्चीस में चौदह, तो ये तो नौ बच गया ना, ग्यारह बच गया ना बी के। अंतर कितने का? तीन का। रियल में अंतर कितने का? नौ का। नौ वैल्यू किसकी? तीन की। बताओ ए के अंक तो गुणा में चौदह, बी के पूछे तो ग्यारह। तुरंत वैल्यू किसकी चाहिए जिसकी, ये कारवां बनता रहेगा। बोलो बच्चे, तुरंत वैल्यू किसकी चाहिए जिसकी, और ये कारवां आपका बनता रहेगा बच्चे। हाँ, तुरंत वैल्यू किसकी चाहिए किसकी, ये कारवां आपका बनता रहेगा, ठीक है, ये कारवां आपका बनता रहेगा। बहुत ही गजब के तरीके से बिंदास तरीके से आगे चलते रहेंगे, ठीक है ना। एक दिन हमारी मेहनत जरूर रंग लेके आएगी बच्चे, गजब के तरीके से रंग लेके आएगी, ठीक है, सारे आपकी बातें करेंगे। चलिए, एक गांव में 60% परिवार के पास गाय है, 30% परिवार के पास एक भैंस है तथा 15% परिवार के पास गाय और भैंस दोनों हैं। यदि उस गांव में कुल परिवार छियानवे, तो बाद की बात है, वैल्यू बात की बात है। एक बात बताओ बच्चे, वेन डायग्राम वाली बात याद है ना, कंसेप्ट बड़े अच्छे ढंग से सिखाया था। इस चक्कर में, इस सर्कल में वो बैठेगा जिसके पास गाय है, यहां पे उनको बिठाएंगे जिनके पास गाय है, यहां पे इस सर्कल में उसको बिठाएंगे जिनके पास भैंस है। सबसे पहले मैं बोलता हूं बच्चे, सबसे पहले मैंने आपको एक बात बोली, 60% परिवार के पास गाय आप लिख नहीं पाओगे। बोलो क्यों? इस पूरे सर्कल में 60 आएगा बच्चे, इस पूरे सर्कल में 60 आएगा, आपको ये नहीं पता यहां कितना और यहां कितना। 30% परिवार के पास भैंस है, आपको ये नहीं पता यहां कितना और यहां कितना, पूरा भैंस ये 30 है, ये दोनों मिला के तीस है, आपको ये नहीं पता यहां कितना और यहां कितना। 15% परिवार के पास गाय और भैंस दोनों है, 15% परिवार के पास गाय और भैंस दोनों तो ये बीच में आएगा, 15% परिवार के पास गाय और भैंस दोनों तो बीच में आएगा। अब ये बताओ, अब तो बन गई बात सारी, हाँ 60% परिवार के पास गाय थी, अब 60 सारा है, अगर ये सारा 60 है, 15 कवर हो गया तो यहाँ 45 बच गया। बोलो भाई हाँ है ना। अगर मैं कहता हूं यहाँ पे टोटल कितना है, बोलो 30% है, 30 में से 15 कवर हो गया तो यहाँ पे 15 बच गया।
अब ये बताओ टोटल परसेंट तो सौ होता है, आपको ये बताओ 45 और 15 60 और 75, तो 25 परसेंट क्या है? 25 परसेंट वो परिवार है जो बाहर बैठे हैं, उनके पास ना गाय ना भैंस है। क्यों? क्योंकि टोटल तो 100 परसेंट होता है। 25 परसेंट परिवार ऐसे हैं मेरे बच्चे जो ना गाय रखते ना भैंस रखते। गांव में ऐसे बहुत सारे लोग होते हैं जो गाय भैंस नहीं रखते। तो बताइए टोटल परिवार कितने हैं? कुल परिवार की संख्या छियानवे है। अब इसका यूज लास्ट में करना है। अरे मेरे धुरंधरों, अरे मेरे प्यारे प्यारे अनाड़ियों, अरे बनते हुए खिलाड़ियों, जलते चलते हुए अनाड़ी और बनते हुए खिलाड़ियों, ये बताओ छियानवे वैल्यू का यूज लास्ट में किया करो। वैल्यू किसकी चाहिए जिसकी? छियानवे क्या है? टोटल परिवार। तो बोलो छियानवे वैल्यू किसकी? सौ की। तो परिवार के पास एक भी गाय में भैंस नहीं है, ऐसे कितने जो परिवार के पास गाय में भैंस नहीं है, तो गुणा में क्या आएगा? पच्चीस। तो क्या आ जाएगा? पच्चीस चार सौ और छियानवे को काटेंगे चार से, चार गुणा में दो आठ चार चौबीस, ट्वेंटी फोर, चौबीस इज राइट आंसर। चौबीस परिवार ऐसे हैं जिनके पास ना गाय है ना भैंस है। चौबीस परिवार ऐसे हैं बच्चे जिनके पास ना गाय है ना भैंस है। ऐसे कारवां बनता रहेगा और आप आगे बढ़ते रहोगे, ऐसे कारवां बनता रहेगा और आप आगे बढ़ते रहोगे बिल्कुल बिंदास तरीके से। एक गांव में लड़के तथा लड़कियों का अनुपात तीन दो है, ठीक है बच्चे। यदि थर्टी परसेंट लड़के और सेवेंटी परसेंट लड़कियां एक परीक्षा में शामिल होते हैं तो परीक्षा देने वाले गांव के छात्रों तथा परीक्षा नहीं देने वाले गांव के छात्रों का अनुपात बताओ। अरे कुछ भी नहीं लिखते रहो, आपको मैंने पहले भी बताया था, पहले भी आपको बताया था बच्चे कि जब भी तीन दो आ जाए तो तीन सौ और दो सौ मान लो। बोलो क्यों? जब भी परसेंट जो होता है ना वो इजी होता है बच्चे, लास्ट में दो जीरो लगी हो, पता है ना। कई तो कहेंगे सर लास्ट में बताओ दो जीरो क्यों मान रहे हैं, सबको पता है जिसके लास्ट में दो जीरो होता है उसका परसेंटेज ही होता है। एक गांव में बॉयज और गर्ल्स, लड़के और लड़कियां, अगर लड़के कितने हैं तीन सौ तो लड़कियां कितनी हो गई दो सौ। अब ये मत कहना सर तीन दो था तो दो जीरो क्यों लगाई, अरे लास्ट में परसेंटेज ही होता है। थर्टी परसेंट लड़के तथा सेवेंटी परसेंट लड़कियां एक परीक्षा में शामिल होते हैं। लड़के थर्टी परसेंट परीक्षा में शामिल होते हैं, यानी तीन सौ का थर्टी परसेंट नब्बे ही बच्चे शामिल हुए परीक्षा में। और क्या बोला है, तथा लड़कियां कितनी, सत्तर परसेंट लड़कियां शामिल होती हैं। लड़कियां तो बहुत बच्चे, एक सौ चालीस लड़कियां परीक्षा में शामिल होती हैं। इसने क्या बोला है, पूछा क्या है, परीक्षा देने वाले गांव के छात्रों तथा परीक्षा नहीं देने वाले गांव के छात्रों का अनुपात बताओ। परीक्षा कितने छात्रों ने दी, तो एक सौ चालीस प्लस में नब्बे, दो सौ तीस छात्रों ने परीक्षा दी। और कितनों ने नहीं दी, ये तो परीक्षा हाँ वाले हैं, और कितनों ने परीक्षा ना दी, पाँच सौ में से घटा दो तो दो सौ सत्तर ने परीक्षा नहीं दी। तो बोलो क्या रेशियो आ जाएगा, तेईस अनुपात सत्ताईस। बोलो क्या रेशियो आ गया, तेईस अनुपात सत्ताईस, ये आपका तुरंत आंसर आ जाएगा। तेईस अनुपात सत्ताईस कौन सा, तुरंत आपका आंसर आ जाएगा डी ऑप्शन। तुरंत आपका आंसर आ गया तेईस अनुपात सत्ताईस। अरे सारे बच्चे हाँ भरो, तेईस अनुपात सत्ताईस तुरंत आपका आंसर आ जाएगा। तेईस अनुपात सत्ताईस तुरंत आपका आंसर आ जाएगा। बोलो हाँ है ना सब दोस्तों की, अरे बोलो सारे हाँ है ना सब दोस्तों की। हम्म चलिए भाई अब बताओ बच्चे, एक परीक्षा में 32% छात्र हिंदी में अनुत्तीर्ण फेल हुए, 40% छात्र संस्कृत में अनुत्तीर्ण फेल हुए। यदि दोनों विषयों में जमे 22% छात्र अनुत्तीर्ण फेल हुए तो दोनों विषयों में कितने परसेंट छात्र उत्तीर्ण पास हुए? तो सबसे पहले यहाँ पे वो फेल वाले बच्चे लिख देंगे और यहाँ पे वो फेल वाले बच्चे लिख देंगे। यहाँ पे तो वो आएंगे जो बच्चे हिंदी में फेल हैं, यहाँ पे जो संस्कृत में फेल है। हिंदी में फेल है 32 लिख नहीं पाएंगे, हिंदी में फेल है 32 लिख नहीं पाएंगे। बोलो क्यों? क्योंकि पूरे सर्कल में 32 आएगा। संस्कृत में फेल है कितने? 40 लिख नहीं पाएंगे। क्यों? क्योंकि पूरे सर्कल में 40 आएगा। दोनों विषयों में जमे 22% छात्र अनुत्तीर्ण फेल हुए, ये बीच में आएगा। यहाँ पे दोनों में 22 फेल है तो यहाँ पे आ जाएगा बच्चे 22। और 32 में से अगर 22 चला गया कितना आ गया? 10 यहाँ पे आ गया। 45 में से अगर 32 चला गया कितना? 18 यहाँ पे आ गया। बोलो भाई सेम मत हो ना। इसका मतलब सब दोस्तों को पता है टोटल परसेंट 100 होता है मेरे भाई। ये कितना आ गया अब तक? 40 और 10 50। इसका मतलब 50% बच्चे ऐसे हैं जो दोनों में पास भी हैं। पूरे इसका पूरे यहाँ पे बच्चे कितने होते हैं? 100 होते हैं। अगर यहां तक 50 कवर हुआ तो 50 ये जो दोनों विषय में पास है, यानी कितना? सी ऑप्शन तुरंत आंसर फेंक देगा। सी ऑप्शन तुरंत आपका उत्तर फेंक देगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए बच्चे, गजब के तरीके से कारवां बनता रहेगा, ऐसे आगे बढ़ते रहो बच्चे, गजब के तरीके से कारवां बनता रहेगा, ठीक है ना। तुरंत क्वेश्चनों को उड़ा देंगे। देखिए एक परीक्षा में 52% प्रतियोगी अंग्रेजी में अनुत्तीर्ण हुए, फेल हुए, 42% गणित में अनुत्तीर्ण हुए, गणित में फेल हुए, तथा दोनों में 17% अनुत्तीर्ण हुए, दोनों में 17% फेल हुए, ठीक है। दोनों विषयों में कुल कितने परसेंट पास हुए वो का वो सेम क्वेश्चन बच्चे अभी का भी जैसे बता रहे थे। सबसे पहले दोनों में 17% दोनों में फेल हुए, ठीक है। अच्छा इस पूरे में 52 थे तो 52 में से 17 यहां चला गया, 12 में से 7 गया 5, 4 में से गया 35 यहाँ पे आएगा, ठीक है बच्चे। 42% गणित में फेल है, गणित में 42 फेल है तो बोलो 12 में से 7 गया 5 और 4 में से गया, अ, 3 में से गया 2, 25 यहाँ पे आएंगे, ठीक है। अब बाकी बच्चे पास ही तो बच गए, जोड़ कर दो 35 50 3 और 2 5 एक 60 70 से, अ, सेवेंटी सेवन हो गया शायद, 77 तो कितने बचेंगे? 23%। 23% ऐसे हैं जो दोनों में पास हैं। बोलो बच्चे 23% ऐसे जो दोनों में पास है, तुरंत आपको उड़ा देंगे। टोटल परसेंट 100 होता है, इस बात को आप भली बात ही जानते हो। टोटल परसेंट कितना होता है? 100 होता है। इस बात को आप बिल्कुल गजब के तरीके से जानते हो, हर एक बच्चे को नॉलेज है, ठीक है बच्चे। हाँ है ना सबकी। सेम क्वेश्चन चलते हैं, डूबते को तिनके का सहारा। बोलो बच्चे, डूबते को तिनके का सहारा, बिंदास तरीके से चलते रहेंगे। एक वर्ग में 60 बच्चे हैं, टोटल 60 बच्चे हैं। 30% बच्चे केवल अंग्रेजी बोल सकते हैं भाई, 30% बच्चे केवल अंग्रेजी बोल सकते हैं, 20% हिंदी तथा अंग्रेजी दोनों बोल सकते हैं, एवं शेष बच्चे केवल हिंदी बोल सकते हैं। तो यार कित लिखो तो सही, लिखो तो सही बच्चे, एक बार लिखो तो सही मेरे भाई। ये लो 30% बच्चे केवल अंग्रेजी बोल सकते हैं, ये इंग्लिश है।
ये हिंदी है, इसको बोलते हैं केवल अंग्रेजी। थर्टी परसेंट केवल अंग्रेजी बोल सकते हैं, ट्वेंटी परसेंट हिंदी इंग्लिश अंग्रेजी दोनों बोल सकते हैं। आप ये बताइए, सबको पता है टोटल परसेंट सौ होता है, तो तीस और बीस पचास, तो यहाँ पे कितना बचेगा? फिफ्टी, पचास बचेगा। आपसे कौन सा पूछा है, कितने बच्चे हिंदी बोल सकते हैं, तो हिंदी में तो आएगा सत्तर परसेंट। टोटल कितने बच्चे हैं? सिक्सटी, सिक्सटी वैल्यू किसकी? सौ की। और आपको बताना हिंदी तो आएगा सेवेंटी बच्चे, केवल हिंदी बोलता तो फिफ्टी आता। जीरो से जीरो कैंसिल, फोर्टी टू बयालीस आंसर आ जाएगा। याद रखना बड़ा फर्क है केवल हिंदी में और हिंदी में बहुत फर्क है। अगर केवल हिंदी पूछता तो गुणा में पचास आता, अगर केवल अंग्रेजी पूछे तो गुणा में तीस आएगा, अगर अंग्रेजी पूछे तो पचास आएगा और हिंदी पूछे तो सत्तर आएगा। हिंदी का मतलब ये वो बच्चे जो हिंदी में पास हैं, ये वो बच्चे जो अंग्रेजी में पास हैं, ये वो, ये वो बच्चे हैं जो केवल क्या था यहाँ पे तीस था, ये वो बच्चे जो केवल अंग्रेजी में पास हैं और ये वो बच्चे जो केवल हिंदी में पास है। ध्यान रखना, केवल ओनली पूछे तो एक अलग बात थी। चलिए गजब के तरीके से इसे कारवा बनता रहेगा बच्चे एक परीक्षा में। अब याद रखना, अरे डाउट का मतलब डूबते को तिनके का सहारा। अगर किसी बच्चे को रिपीट चाहिए ना तो दोबारा क्वेश्चन को देखना पड़ेगा आपको। मैं मान के चलूंगा आप घर में अच्छी प्रैक्टिस करके आए, आप खूब ज्यादा अच्छी माथा पच्ची करके आए, ठीक है ना, आप घर में माथा पच्ची करके आए, ऐसा नहीं कि यहाँ पे सीखना है दोबारा। हम्म हम्म घर पे आप माथा पच्ची करके आए हैं। एक परीक्षा में सेवेंटी परसेंट प्रतियोगी अंग्रेजी में उत्तीर्ण हुए, पास हुए, पैंसठ परसेंट गणित में। यदि सत्ताईस परसेंट प्रतियोगी दोनों विषयों में अनुत्तीर्ण फेल हुए तो दो सौ अड़तालीस प्रतियोगी परीक्षा में उत्तीर्ण हुए। ये तो छोड़ो, अनुत्तीर्ण बाद की बातें करेंगे, पहले बताइए वैल्यू छोड़ो। सेवेंटी परसेंट प्रतियोगी अंग्रेजी में उत्तीर्ण पास हुए और पैंसठ परसेंट किसमें, गणित में। अब ये बताओ, सबको पता है इस सर्कल में वो बैठेगा जो मैथ में पास आएगा, और मैथ में पास कितने हुए बोलो बच्चे, सत्तर परसेंट। ठीक है, लिख नहीं पाएंगे एक बार, पूरे सर्कल में सत्तर आएगा। अंग्रेजी में पास कितने हैं, पैंसठ परसेंट, लिख नहीं पाएंगे बोलो, क्यों? क्योंकि आपको पता है इस पूरे सर्कल के अंदर ये आएंगे। आगे क्या बोला, सत्ताईस परसेंट प्रतियोगी दोनों विषयों में अनुत्तीर्ण फेल हुए तो वो बाहर आएगा। सत्ताईस परसेंट दोनों में फेल है तो पहले तो वो बाहर आएगा। सबको पता है टोटल परसेंट तो सौ होता है। अब सौ में से सत्ताईस तो कवर हो गया भाई। अब सौ में से अगर सत्ताईस चला गया मेरे बच्चे, सौ में से सत्ताईस तो बाहर बैठ गए, तो बच्चे कितने, सेवेंटी थ्री, तिहत्तर बच्चे। और इन दोनों का जोड़ कितना आया, इन दोनों का जोड़ आ रहा है एक सौ पैंतीस। कवर करना केवल सेवेंटी थ्री, इसका मतलब बाकी जगह कहां पे आएगा बोलो बच्चे, बाकी बासठ परसेंट यहाँ पे दोनों में आएगा बच्चे। बासठ परसेंट ऐसे बच्चे जो दोनों में पास है। मैथ में सेवेंटी करना है तो कितना कितना और रह गया, आठ हो रह गया। यहाँ पैंसठ करना है तो कितना रह गया, तीन और रह गया। ये पूरा क्वेश्चन सेट हो चुका है। तुरंत वैल्यू किसकी चाहिए, किसकी उड़ा दो, तुरंत वैल्यू किसकी उड़ा दो। दो सौ अड़तालीस ये वैल्यू है, प्रतियोगी परीक्षा में उत्तीर्ण हुए हैं। हम्म।
248 प्रतियोगी परीक्षा में उत्तीर्ण हुए यानी पास हुए, तो ये वाली वैल्यू बच्चे, ये 248 वैल्यू किसकी है, इन सब का जोड़ बासठ और तीन पैंसठ, पैंसठ और आठ कितना हो गया बोलो बच्चे, सेवेंटी थ्री तिहत्तर। दो सौ अड़तालीस वैल्यू किसकी है, सेवेंटी थ्री तिहत्तर की है, ठीक है ना भाई। हम्म, कट जाएगा क्या पूरा? हाँ, if 27 candidate failed in both the subjects and 248 pass the examination, 248 बच्चों ने पास किया, the total number of candidates बताइए। हाँ, तो पास कितने लोगों ने किया है बच्चे, 70 और 73 तिहत्तर ने किया है। तो परीक्षा में शामिल कुल बच्चे कितने थे, कुल बच्चे तो 100 थे। पूरा तो नहीं कट रहा ना यार, ये कोई गलती तो नहीं करी है।
भाई का यार उसका छोड़ दो और बाहर से कुंडी लगा दो, मोबाइल बंद करके रखना। अच्छा अच्छा, बस संडे को आपका आपका टाइम चेंज करो ना, शाम पाँच बजे। ये संडे को।
हम्म, ये थोड़ी चेंज करो बच्चे, 248 दोनों में पास लिखो, 248 पास इन बोथ सब्जेक्ट, ये लिखो बच्चे, थोड़ा चेंज कर लो, बच्चे पॉइंट में नहीं होते। 248 पास इन बोथ सब्जेक्ट ऐसे लिखो, इन बोथ सब्जेक्ट लिखो बच्चे। एक काम करो, थोड़ा चेंज करो, 248 प्रतियोगिता परीक्षा दोनों परीक्षा में लिखो, 248 बच्चे दोनों में पास हुए ऐसे लिखो, 248 वैल्यू दोनों में पास हुए, थोड़ा चेंज करना पड़ेगा। 248 पास हुए दोनों में, अभी कट जाएगा। 248 वैल्यू किसकी, 62 की, बोलो बच्चे 248 वैल्यू किसकी, 62 की। कुल प्रतियोगी, कुल बच्चे कितने आए तो गुणा में 100 कर दो, किस पे कट गया, 4 पे, अभी आंसर आ जाएगा 400। कौन सा ऑप्शन होगा बच्चे, सी ऑप्शन। पिछला तो कट नहीं रहा था, 248 पास तो फिर इसकी वैल्यू होती है बच्चे, इस रकम के अनुसार तो इसका उत्तर पॉइंट में आता, बट थोड़ा मिस प्रिंटिंग हुआ है। ऐसे लिखो बच्चे, 248 विद्यार्थी दोनों विषय में पास थे। आज तक कंपटीशन एग्जाम में बार बार ऐसे यही आया बच्चे, मैं लिखवाता भी यही हूं वैसे, दोस्त थोड़ी उसमें टाइपिंग में मिस्टेक हो गई बच्चे। 248 बच्चे दोनों विषय में पास, थोड़े चेंज कर लो, आप कॉपी पे नोट कर लेना बच्चे।
248 बच्चे दोनों विषय में पास है। क्या लिखोगे बोलो? 248 बच्चे दोनों विषय में पास हैं, तो बताओ 248 वैल्यू किसकी? दोनों विषय नहीं बासठ की। बताओ कुल बच्चे तो गुणा में सौ आएगा। अगर पूछता मैं केवल मैथ में पास तो गुणा में आठ आता, केवल अंग्रेजी में तो तीन आता, मैथ में पूछता तो सत्तर आता, अंग्रेजी में पैंसठ आता। बिल्कुल ऐसे बिंदास तरीके से चलते रहेंगे, कारवा बनता रहेगा बच्चे। एक छात्रावास में 600 लड़के हैं, प्रत्येक या तो हॉकी या फुटबॉल या दोनों खेलते हैं। पिचहत्तर परसेंट लड़के हॉकी खेलते हैं, पैंतालीस परसेंट फुटबॉल खेलते हैं, तो दोनों खेल कितने लड़के खेलते हैं? जोड़ कर दो, सबको पता है। और पिचहत्तर और पैंतालीस का जोड़ कितना आ गया? एक सौ बीस आ गया। अब ये बताओ सौ टोटल जोड़ सौ होता है तो कितना बच गया? बीस परसेंट कॉमन दोनों में है, यही पूछा था। साढ़े छह सौ बच्चे हैं, छह सौ वैल्यू किसकी? सौ की। कितने जो दोनों खेल खेलते हैं तो गुणा में कितना आएगा? बीस, आंसर आ जाएगा एक सौ बीस। कितना बच्चे दोनों खेल खेलते हैं? एक सौ बीस। गजब के तरीके से वैसे बनाने की क्या जरूरत थी। अब तो धीरे धीरे आप स्पीड भी पकड़ लेंगे। डूबते को तिनके का सहारा, बोलो बच्चे, डूबते को तिनके का सहारा। छात्रों के एक समूह में सेवेंटी परसेंट छात्र अंग्रेजी तथा पैंसठ परसेंट छात्र हिंदी बोल सकते हैं। यदि सत्ताईस परसेंट छात्र दोनों में से कोई भी भाषा नहीं बोल सकते तो कितने प्रतिशत छात्र दोनों भाषाएं बोल सकते हैं? वो ये भी जो करवाया था, अभी सेम का सेम करवाया था बच्ची। ये सिक्सटी, ये बाहर आएगा पहले, अभी का भी ये कराया था, सत्ताईस पहले बाहर था, ठीक है ना। इन दोनों का जोड़ कितना आ जाएगा? वो सिक्सटी टू बासठ आ जाएगा, यही पूछा था ना, बासठ परसेंट। यहाँ पे कितना था? पैंसठ तो तीन, यहाँ पे कितना था? सत्तर तो आठ। तो यही पूछा था, अभी जो कराया था पिछले से पिछला क्वेश्चन था, सेम सिक्सटी टू आंसर आ जाएगा। परसेंट में पूछ लिया, बस फर्क ये था। एक कक्षा में सेवेंटी, ये सेम है तो बच्चे कर ही लेंगे अब तो। एक कक्षा में बहत्तर परसेंट, ये तो सेम ही है, सेम का सेम ऐसा क्वेश्चन ये है। अब ये बट लास्ट है तो करवा ही दे यार, लास्ट है तो क्यों छोड़े, बिल्कुल लास्ट क्वेश्चन है। फिर कहोगे सर आपने बोला था एक एक करवाऊंगा, आपने बोला था एक एक करवाऊंगा, ठीक है ना, लास्ट क्वेश्चन क्यों छोड़े। एक कक्षा में बहत्तर परसेंट छात्र जीव विज्ञान में, चवालीस परसेंट छात्र गणित का चयन करते हैं। यदि प्रत्येक छात्र जीव विज्ञान या गणित में कम से कम एक विषय लिया हो और चालीस छात्रों ने दोनों विषय लिए हों तो बताइए बच्चे दोनों का जोड़ कितना है? बहत्तर और दो जोड़ तो सौ ही होता है, बट इनका जोड़ कितना बैठा? एक सौ सोलह बैठा। जोड़ आना चाहिए सौ, इसका मतलब सोलह बच्चे ऐसे जो दोनों सब्जेक्ट में हैं, और रियल में कितने हैं? चालीस छात्र ऐसे जो दोनों में, तो चालीस वैल्यू किसकी? सोलह की। बताओ कुल छात्र कितने, तो गुणा में क्या करेंगे? सौ करेंगे। चार चार सोलह, चार यहाँ पे दस और चार यहाँ पे पच्चीस, पच्चीस गुणा में दस ढाई सौ। कुल बच्चे कितने हैं? ढाई सौ। मेरे विचार से कोई कोई भी समस्या नहीं है बच्चे, तुरंत वेन डायग्राम बनाएंगे, उड़ाते रहेंगे सारे क्वेश्चन। तुरंत वेन डायग्राम बनाएंगे, उड़ाते रहेंगे। सेम क्वेश्चन है बच्चे, डूबते को तिनके का सहारा। बोलो बच्चे क्या है? डूबते को तिनके का सहारा। अगर आप कहोगे सर यहाँ पे वेन डायग्राम क्यों नहीं बनाया, मैं तो वेन डायग्राम बनाऊंगा, बोलो मेरा क्या करोगे, ठीक है ना, तो बना लो मेरे भाई, बना लो सारे बच्चे। बताओ यहाँ पे क्या है? बेहतर है। यहाँ पे कितना है बोलो? चवालीस है, दोनों का जोड़ सौ होता है, तो पहले यहाँ छह और एक सौ सोलह, तो पहले सोलह यहाँ बिठाएंगे, घटाओ बच्चे बारह में से छह गया, छह यहाँ पे आएगा, छह में से गया पांच छप्पन यहाँ पे आएगा, चौदह में से आठ यहाँ पे आएगा और यहाँ पे तीन में से गया दो यहाँ पे आएगा। पूरा तो ऐसे बनेगा, पूरा जोड़ सौ होना चाहिए बच्चे, सौ जोड़ सौ है, बिल्कुल चेक कर सकते हो, ठीक है। तुरंत वैल्यू किसकी चाहिए, किसकी, चालीस बच्चे दोनों में पास है तो चालीस वैल्यू किसकी, सोलह की। बताओ कुल बच्चे कितने, तो गुणा में सौ आएगा। अगर मैं पूछता बताइए बच्चे कितने बच्चे पास जीव विज्ञान में है तो गुणा में बेहतर आता, ओनली जीव विज्ञान बोलता तो बावन आता, मैथ पूछे तो चवालीस आएगा, ओनली मैथ पूछे तो अट्ठाईस आएगा। अब बिंदास तरीके से आगे चलते रहना बच्चे, अरे शेर की तरह धाड़ना है, ठीक है ना, शेर की तरह धाड़ना है, अपने मम्मी पापा की फोटो लगानी है, ठीक है, गुरु हमें भी याद रखना है और बिंदास तरीके से आगे चलते रहना बच्चे, ठीक है। तो कल आगे टॉपिक कंटिन्यू करेंगे। ओके, thank you बच्चे, लगे रहो, thank you.